उत्तमं दद्ददात पादं मध्यम पादम तुचुक तुचुक।
रंचो रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़। जितना अलग साले का नाम था उतनी ही अलग सोच।
लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल होठों को करके गो।
बाबा रणछोड़ दास बिल्कुल सही कहते थे, बच्चा काबिल बनो काबिल, कामयाबी तो साली झक मार के पीछे भागेगी।
बचपन में हमें चलते देखने के लिए लोग उतावले रहते थे, बड़े हुए तो एक जगह रोके रखने के लिए उतावले हो गए। पर बॉस एक बात सुन, किसी की मत सुन।
आज हमारे बीच एक ऐसे लीडर हैं जिनका मानना है कि वो हमारे हाईली क्वालिफाइड टीचर से बेहतर पढ़ा सकते हैं।
क्यों मेरे डैड के पीछे पड़े हो? हाँ?
क्योंकि वो कॉलेज नहीं फैक्ट्री चला रहे हैं जिसमें हर साल गधे मैन्युफैक्चर होते हैं।
लाइफ एक रेस, अगर तेज नहीं दौड़ोगे तो कोई तुम्हें कुचल कर आगे निकल जाएगा।
दोस्ती एक खूबसूरत सफर। मुश्किल रास्तों पर चलना आसान तभी होता है जब सफर में साथ हो किसी मित्र का।
एक स्टूडेंट प्रेशर नहीं ले पाता तो हम जिम्मेदार क्या? Mister Raju Rastogi.
Yes sir.
Doctor Goswami, मैं भी एक डॉक्टर हूँ एंड इन माय प्रोफेशन।
लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो 24 घंटे काम करते हैं, इनको इस काम के लिए कोई सैलरी
बाहर में न्यू न्यू चीजें तो आती रहती है, लेकिन सवाल तो अंदर।
भगवान वायरस को इस दुनिया से उठा ले।
सर, सुसाइड्स में इंडिया नंबर वन है।
उत्पादों जैसे कि बीड़ी, सिगरेट, खैनी, जर्दा इत्यादि के सेवन का समर्थन या प्रचार नहीं करते हैं।
अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था।
उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री इडियट की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक कमेंट कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शर्मन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शर्मन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई चार सौ साठ करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री इडियट के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक ना एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है।
इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रैंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं है। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रैंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रैंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रैंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं।
अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और जिंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री इडियट की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक कमेंट कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शर्मन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शर्मन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई 460 करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री इडियट के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक न एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियाँ इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रैंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं हैं। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रैंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रैंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रैंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी आर माधवन और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री इडियट की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक कमेंट कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शरमन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शरमन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई 460 करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं।
जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती, उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री इडियट के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक न एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रेंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं हैं। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रेंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रेंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रेंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य रेंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी आर माधवन और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री इडियट की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक कमेंट कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शरमन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शरमन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई 460 करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं।
जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती, उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री idiots के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक ना एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रैंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं हैं। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रैंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रैंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रैंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की।
इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री idiots की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक comment कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने सरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शर्मन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शर्मन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है।
चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई चार सौ साठ करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री idiots के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक ना एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रैंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर बुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं है। वे जिंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रैंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रैंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रैंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है।
अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री idiots की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक comment कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शरमन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है।
जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शरमन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई 460 करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री इडियट के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक न एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था।
वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रेंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं है। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रेंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रेंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रेंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य रेंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रेंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रेंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा।
तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था।
उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री इडियट की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक कमेंट कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शर्मन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शर्मन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई चार सौ साठ करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री इडियट के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक ना एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है।
इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रैंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं है। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रैंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रैंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रैंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं।
अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और जिंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री इडियट की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक कमेंट कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शर्मन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शर्मन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई 460 करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री इडियट के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक न एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियाँ इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रैंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं हैं। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रैंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रैंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रैंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर बुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी आर माधवन और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री इडियट की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक कमेंट कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शरमन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शरमन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट और ए एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई 460 करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री इडियट के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक न एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रेंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं है। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रेंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रेंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रेंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की।
इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री इडियट से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री इडियट की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक कमेंट कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने सरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शर्मन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शर्मन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा।
इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन, संपादक थे इसके रणजीत बहादुर, स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा, स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन, वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई 460 करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री idiots के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक ना एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रेंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं हैं। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रेंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रेंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रेंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं।
अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की।
इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री idiots की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक कमेंट कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शरमन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शरमन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा।
इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन, संपादक थे इसके रणजीत बहादुर, स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा, स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन, वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई 460 करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री इडियट के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक न एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रैंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं हैं। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रैंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रैंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रैंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई।
मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री idiots की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक comment कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शरमन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शरमन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं।
इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई चार सौ साठ करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री idiots के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक ना एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रेंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं हैं। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रेंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रेंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रैंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है।
अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री idiots की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक comment कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शरमन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है।
जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शरमन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई 460 करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री इडियट के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक ना एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा उड़ती पतंग सा वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रेंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं है। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रेंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रेंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रेंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रेंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रेंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रेंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रेंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री idiots की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक comment कसते हैं। वहीं कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शरमन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है।
जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शरमन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई 460 करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री इडियट के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक न एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा, वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रैंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं हैं। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रैंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रैंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रैंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फ़िल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज़ रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फ़िल्म देख रहे हों। पहले हाफ़ में सरपट भागती फ़िल्म दूसरे हाफ़ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फ़िल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार, बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फ़िल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालाँकि इन बातों से फ़िल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एंबुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फ़िल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फ़िल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालाँकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री idiots की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक comment कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शर्मन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शर्मन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई 460 करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री idiots के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक न एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था। वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है।
विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रेंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं हैं। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रेंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रेंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रेंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रेंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रेंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रेंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा। तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रेंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं।
शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज के लिए पहुंचा। राजू इस कॉलेज में इसलिए पहुंचा है क्योंकि लकवे के शिकार उसके पिता और ज़िंदगी भर परिवार का पेट पालने वाली मां का सपना है कि वह इंजीनियर बने। वही फरहान के अब्बा परीक्षित साहनी ने तो उसे पैदा होने पर ही उसके इंजीनियर बनने का सपना देखना शुरू कर दिया था। उन्हें इस बात से कुछ लेना देना नहीं है कि फरहान वर्ल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है। मूवी की स्क्रिप्ट और दिल को छूते डायलॉग्स थ्री idiots की जान हैं। कई संवाद ऐसे हैं जो हमारी व्यवस्था पर सटीक comment कसते हैं। वही कई डायलॉग स्टूडेंट के लिए मैसेज हैं और पेरेंट्स के लिए एक सही सोच। बेशक अभिजीत जोशी और हिरानी की स्क्रिप्ट फिल्म का बेहद मजबूत पक्ष है। इस पूरी फिल्म में Aamir Khan छाए हुए हैं। अपने असरदार अभिनय से दर्शकों को आखिर तक बांधने में वह पूरी तरह कामयाब रहे हैं। वही शर्मन और माधवन का जवाब नहीं। प्रिंसिपल बीरू के रोल में बोमन ईरानी कमाल कर गए हैं। Kareena के हिस्से में कुछ खास नहीं आया, लेकिन अपने सिंपल लुक में वह खूब जमी हैं। फिल्म का म्यूजिक कहानी की डिमांड के मुताबिक है। जुबी डुबी और ऑल is well गाने रिलीज से पहले ही पॉपुलर हो चुके थे। आमिर और Kareena पर फिल्माए गए जुबी डुबी गाने का फिल्मांकन गजब है। Rajkumar Hirani ने इस मूवी में भी अपने डायरेक्शन का जलवा दिखा दिया है। उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके पिटारे से हर बार कुछ अलग और नया निकलता है। कहानी पर हिरानी की शुरू से आखिर तक पकड़ है। आमिर के रहते शर्मन, माधवन, बोमन से हिरानी ने बेहतरीन काम लिया है और हर हर एक की मौजूदगी को फिल्म का अहम हिस्सा बनाया है। एक पल भी कहानी की गति को उन्होंने सुस्त नहीं पड़ने दिया है। थ्री idiots 2009 की एक हिंदी चलचित्र है। इस चलचित्र की कहानी अंग्रेजी उपन्यासकार चेतन भगत के प्रसिद्ध अंग्रेजी उपन्यास फाइव पॉइंट समवन पर आधारित है। चित्रपट के मुख्य कलाकार Aamir Khan, Kareena Kapoor, R Madhavan, Sharman Joshi, Boman Irani और ओमी वैद्य हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट Rajkumar Hirani ने किया था। इसके निर्माता थे विधु विनोद चोपड़ा। इसको लिखा था अभिजात जोशी और Rajkumar Hirani ने। पटकथा है अभिजात जोशी, Rajkumar Hirani और विधु विनोद चोपड़ा की। इसमें संगीत दिया था संतन मोइत्रा ने। छायाकार थे इसके सी के मुरलीधरन। संपादक थे इसके रणजीत बहादुर। स्टूडियो था इसमें विधु विनोद चोपड़ा। स्टूडियो था इसमें विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन। वितरक थे इसके रिलायंस एंटरटेनमेंट। और ये एक सौ इकहत्तर मिनट की फिल्म है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की लागत उनतालीस करोड़ रुपए है और इसकी कुल कमाई चार सौ साठ करोड़ रुपए आंकी गई है। Rajkumar Hirani की खासियत है कि वे गंभीर बातें मनोरंजक और हंसते हंसते कह देते हैं। जिन्हें वो बातें समझ में नहीं आती उनका कम से कम मनोरंजन तो हो ही जाता है। चेतन भगत के उपन्यास फाइव पॉइंट समवन से प्रेरित फिल्म थ्री इडियट के जरिए हिरानी ने वर्तमान शिक्षा प्रणाली, पेरेंट्स का बच्चों पर कुछ बनने का दबाव और किताबी ज्ञान की उपयोगिता पर मनोरंजक तरीके से सवाल उठाए हैं। हर विद्यार्थी एक ना एक बार यह सोचता है कि जो वो पढ़ रहा है उसकी क्या उपयोगिता है। वर्षों पुरानी लिखी बातों को उसे रटना पड़ता है क्योंकि परीक्षा में नंबर लाने हैं जिनके आधार पर नौकरी मिलती है। उसे एक ऐसे सिस्टम को मानना पड़ता है जिसमें उसे वैचारिक आज़ादी नहीं मिल पाती है। माता पिता भी इसलिए दबाव डालते हैं क्योंकि समाज में योग्यता मापने का डिग्री, ग्रेड्स पैमाने हैं। कई लड़के लड़कियां इसलिए डिग्री लेते हैं ताकि उन्हें अच्छा जीवन साथी मिले। इन सारी बातों के हिरानी ने बोझिल तरीके से या उपदेशात्मक तरीके से पेश नहीं किया है, बल्कि मनोरंजन की चाशनी में डुबोकर उन्होंने अपनी बात रखी है। आमिर हिरानी कॉम्बिनेशन के कारण अपेक्षाएं इस फिल्म से बहुत बढ़ गई हैं और ये दोनों प्रतिभाशाली व्यक्ति निराश नहीं करते हैं। रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ का निक नेम रांचो है। इंजीनियरिंग कॉलेज में रैंचो यानी Aamir Khan, फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी रूम पार्टनर्स हैं। फरहान वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनना चाहता है, लेकिन उसके पैदा होने के एक मिनट बाद ही उसे इंजीनियर बनना है, ये उसके हिटलर पिता ने तय कर दिया था।
वह मर मर कर पढ़ रहा है। राजू का परिवार आर्थिक रूप से बेहद कमज़ोर है। भविष्य का डर उसे सताता रहता है। विज्ञान का छात्र होने के बावजूद वह तमाम अंधविश्वासों से घिरा हुआ है। पढ़ाई से ज़्यादा उसे पूजा पाठ और हाथ में पहनी ग्रह शांति की अंगूठिया पर है। वह डर डर कर पढ़ रहा है। रंचो एक अलग ही किस्म का इंसान है। बहती हवा सा, उड़ती पतंग सा। वह ग्रेड, मार्क्स, किताबी ज्ञान पर विश्वास नहीं करता। आसान शब्दों में कही बात उसे पसंद है। उसका मानना है कि ज़िंदगी में वो करो जो तुम्हारा दिल कहे। वह कामयाबी और काबिलियत का फ़र्क अपने दोस्तों को समझाता है। रैंचो के विचारों से कॉलेज के प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धे यानी बोमन ईरानी बिल्कुल सहमत नहीं है। वे ज़िंदगी की चूहा दौड़ में हिस्सा लेने के लिए एक फैक्ट्री की तरह विद्यार्थियों को तैयार करते हैं। पढ़ाई खत्म होने के बाद रैंचो अचानक गायब हो जाता है। वर्षों बाद रैंचो के दोस्त को उसके बारे में क्लू मिलता है और वे उसे तलाशने के लिए निकलते हैं। इस सफ़र में उन्हें रैंचो के बारे में कई नई बातें पता चलती हैं। कहानी को स्क्रीन पर कहने में हिरानी माहिर हैं। फ्लैशबैक का उन्होंने यहाँ उम्दा प्रयोग किया है। हिरानी और अभिजात जोशी ने ज़्यादातर दृश्य ऐसे लिखे हैं जो हंसने पर, रोने पर या सोचने पर मजबूर करते हैं। अपनी बात कहने के लिए उन्होंने मसाला फिल्मों के फार्मूलों से भी परहेज नहीं किया है। माधवन का नाटक कर हवाई जहाज रुकवाना, Kareena कपूर को शादी के मंडप से भगा ले जाना, जावेद जाफरी से आमिर का पता पूछने वाले सीन देख लगता है मानो डेविड धवन की फिल्म देख रहे हों। पहले हाफ में सरपट भागती फिल्म दूसरे हाफ में कहीं कहीं कमज़ोर हो गई है। खासतौर पर मोना सिंह के मां बनने वाला सीन बेहद फिल्मी है। आमिर की फिल्म में एंट्री और रैगिंग वाला दृश्य, चमत्कार बलात्कार वाला दृश्य, रैंचो द्वारा बार बार साबित करना कि पिया यानी Kareena कपूर ने गलत जीवन साथी चुना है, ढोकला फाफड़ा थेपला खाखरा खांडवा वाला सीन, राजू के घर की हालत को व्यंग्यात्मक शैली में पेश किया गया सीन बेहतरीन बन पड़े हैं। हिरानी पर अपनी पुरानी फिल्मों का प्रभाव नजर आया। वहाँ मुन्ना भाई था, यहाँ रैंचो है। वहाँ बोमन ईरानी डीन थे, यहाँ वे प्रिंसिपल हैं। वहाँ मुन्ना भाई डीन की लड़की को चाहता था, यहाँ रैंचो प्रिंसिपल की लड़की को चाहता है। हालांकि इन बातों से फिल्म पर कोई खास असर नहीं पड़ता, लेकिन फिल्मकार पर दोहराव का असर दिखाई देता है। संवाद चुटीले हैं। इस देश में गारंटी के साथ तीस मिनट में पिज्जा आ जाता है, लेकिन एम्बुलेंस नहीं। शेर भी रिंग मास्टर के डर से कुछ सीख जाता है, लेकिन उसे वेल ट्रेंड कहा जाता है, वेल एजुकेटेड नहीं। वैसे संवाद फिल्म को धार प्रदान करते हैं। अभिनय में सभी कलाकारों ने अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन दिया है। अपनी उम्र से आधी उम्र का किरदार निभाना आसान नहीं था, लेकिन आमिर ने यह कर दिखाया। आज की युवा पीढ़ी के हाव भाव को उन्होंने बारीकी से पकड़ा।
तेज तर्रार और अपनी शर्तों पर जीने वाले रैंचो को उन्होंने पूरी ऊर्जा के साथ पर्दे पर जीवंत किया है। Aamir Khan के फिल्म में होने के बावजूद शरमन जोशी और माधवन अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। हालांकि माधवन फिटनेस के मामले में मार खा गए। एनआरआई चतुर के रूप में ओमी ने बेहतरीन अभिनय किया है। बोमन ईरानी ने फिर साबित किया है कि वे कमाल के अभिनेता हैं। ओवर एक्टिंग और एक्टिंग के बीच की रेखा के वे कुशलता से चले हैं। आमिर और उनके बीच के दृश्य देखने लायक बन पड़े हैं। Kareena कपूर के रोल की लंबाई कम है, इसके बावजूद वे अपनी छाप छोड़ती हैं। शांतनु मोइत्रा का संगीत सुनने में भले ही अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन स्क्रीन पर देखते समय अलग ही असर छोड़ता है। जुबी जुबी गाने का फिल्मांकन उम्दा है। पिछले दो बार से वर्ष का तापमान बॉलीवुड बेहतरीन फिल्म के जरिए कर रहा है और 2009 में हैट्रिक पूरी हो गई है। अनूठे विषय, चुटीले संवाद और शानदार अभिनय के कारण यह फिल्म देखी जा सकती है। अपने बच्चे को अपने उन अधूरे सपने को साकार करने का जरिया ना बनाएं जो आप नहीं कर पाए। हर साल देश में लगभग चार लाख युवक आत्महत्या करते हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद ऐसे युवकों की होती है जो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन घर वालों के सपनों को पूरा करने में उनके अपने सपने चूर हो जाते हैं। उस हफ्ते रिलीज हुई थ्री idiots इन्हीं बातों को असरदार ढंग से उठाती हुई फिल्म है, जिस पर पूरी दुनिया को सोचने की ज़रूरत है। Rajkumar Hirani की यह फिल्म पेरेंट्स को यही समझाने की कोशिश करती है कि बच्चों की कामयाबी उनके काबिल बनने से है, चाहे उनकी चाह किसी भी फील्ड में हो। पिछले साल उसी महीने रिलीज हुई Aamir Khan की गजनी ने बॉक्स ऑफिस पर ऐसा कमाल किया था कि पहले हफ्ते ही फिल्म पर नोटों की ज़बरदस्त बारिश हो गई। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई की। इस साल के आखिर में भी आमिर ने बॉक्स ऑफिस पर दस्तक दी और थिएटरों पर अपना कब्जा कर लिया। पूरे साल नंबर वन की रेस में शामिल रही सैफ अली खान की लव आजकल और सलमान खान की वांटेड भी थ्री idiots से पिछड़ती हुई लग रही थी। आइए जानते हैं कहानी के बारे में। रैंचो यानी रणछोड़ दास श्यामल दास चांचड़ यानी Aamir Khan शहर के नंबर वन इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो हर वक्त नंबर वन की रेस और शानदार करियर के पीछे भागते स्टूडेंट को लगता है कि उन्हें यह साथी खुली हवा में उड़ने का मौका देने पहुंचा है। दरअसल कॉलेज के सख्त मिजाज प्रिंसिपल वीर सहस्त्रबुद्धि यानी बोमन ईरानी का मानना है कि किसी भी सूरत में स्टूडेंट को नंबर वन की धुन में डूबे रहना जरूरी है। करियर की इस गलाकाट रेस में किसी का रुकना उन्हें पसंद नहीं है। ऐसे में कॉलेज के थके और दर्द में डूबे स्टूडेंट्स को रैंचो मिलता है, जो उनके दर्द का इलाज बनना चाहता है। कॉलेज में आकर रैंचो को लगता है ज़्यादातर स्टूडेंट तो यहाँ मजबूरन माँ बाप की जिद और उनके अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए अपने सपनों का गला घोट रहे हैं। रैंचो के रूप में पार्टनर फरहाद कुरैशी यानी R Madhavan और राजू रस्तोगी यानी शरमन जोशी का भी यही हाल है। राजू इस कॉलेज।